समुद्री लुटेरों की अपनी स्टॉक एक्सचेंज, जी हाँ, pirate stock exchange. Welcome to Somalia. ये स्टॉक एक्सचेंज Somalia के HARARDHERE टाउन में खोली गई, जो कि एक कोस्टल टाउन है। सालों के सिविल वार और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ने Somalia की इकॉनमी को तबाह कर दिया था। चारों ओर आगजनी और लूटपाट का माहौल था। इंस्टीट्यूशंस कोलैप्स हो रहे थे। Somalia एक बेहद गरीब देश बन चुका था। इंडस्ट्रीज ना होने के कारण नौकरियां बिल्कुल ही नहीं थी। Somalia में तीन हज़ार तीन सौ किलोमीटर की COASTAL LINE अफ्रीका में दूसरी सबसे लंबी COASTAL LINE है। यहाँ से दुनिया के बहुत कार्गो शिप्स गुजरते हैं। इसी में Somalia के बेरोजगारों को एक मौका दिखा, हाँ जी, सी पायरेट्स बनकर जहाज़ों को लूटो और बंधक बनाकर फिरौती भी वसूलो। जल्दी ही Somalia में काफ़ी सारे समुद्री लुटेरों के गैंग्स बनने लगे। Somalia के यूथ को पैसे बनाने का एक नया जरिया मिल गया था। गैंग्स की मोटी कमाई सबको दिखने लगी। गैंग्स को पैसा और वेपन्स दोनों की जरूरत थी और मजबूत बनने के लिए। बहुत सारे इन्वेस्टर्स इसमें प्रॉफिट शेयरिंग के बेसिस पर इन्वेस्टमेंट करने लगे। इससे इस धंधे में जबरदस्त पैसा आया। पैसे से पैसा कमाया जा रहा था। जब स्केल बढ़ा तो इन्वेस्टर्स के पैसे का और लुटेरों की मिशन की कमाई का रिकॉर्ड रखने के लिए दुनिया की पहली PIRATE STOCK EXCHANGE दो हज़ार नौ में खुल गई। इससे इन्वेस्टर्स को इन्वेस्ट करने के बेहतर मौके मिले और सिस्टम ज़्यादा एफिशिएंट हो गया। लिस्टेड पायरेट ग्रुप्स अपने नए मिशन की प्लानिंग करके उसे एग्जीक्यूट करने के लिए स्टॉक एक्सचेंज से फंडिंग उठाते थे। इन्वेस्टर्स रिस्क रिवार्ड डॉक्यूमेंट के अनुसार इन्वेस्ट करते थे, पैसा लगाकर या वेपन सप्लाई करके। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक लगभग सत्तर से ज़्यादा पायरेट ऑर्गेनाइजेशंस लिस्टेड हैं इस अनोखी स्टॉक एक्सचेंज पर। क्योंकि ये गैरकानूनी है और मिलिट्री की नज़र में रहती है, इस कारण इस जानकारी को फैक्चुअली नहीं वेरीफाई किया जा सकता। ग्लोबल इकॉनमी को बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान हुआ है। दो हज़ार छह से दो हज़ार चौदह का पीरियड सबसे ख़राब था कार्गो शिप्स के लिए। पिछले कुछ सालों में इसमें कमी आई है। इंश्योरेंस कंपनियों के ज़्यादा प्रीमियम वसूलने से काफ़ी असर लॉजिस्टिक्स कॉस्ट पर भी पड़ता है। अगर जानकारी रोचक लगी हो तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। दिल से आभार।